नमस्कार दोस्तों अपकी खबर तुनिशा शर्मा सुसाइड केस से शिजजान के वकील ने तुनिशा की मा के दरगाह वाले बयान को किया खारिज वायरल फोटो की बताई सक्चाई अक्ट्रिस तुनिशा शर्मा सुसाइट केस को लेकर लगातार कई खुलासे हो रहे हैं इस मामले में पुलिस की गिरफ में मौजूद शिजान खान के वकील ने तुनिशा की मां के आरोपों को खारिच कर दिया है चोटे परदी की मशूर आक्टरस तुनीशा शर्मा सुसाइट केस का मामला हर दिन चर्चा का विशे बनता जा रहा है तुनीशा को अत्मत्या करने की लुकसाने के आरोप में पुलिस को स्टार और आक्टर शिजान महुम्मद खान को गिरफतार कर चुकी है जिन्हें अब 14 दिन की न्याई खिरासत में भेज दिया गया है तुनीशा शर्मा की मा ने शिजान और उनके परिवार पर कई गमधीर आरोप लगाए हैं जिस पर शिजान के वकील ने उन्हें बेबुनियाद करार दे दिया है सामने आया शिजान के वकील का बयान तुनीशा शर्मा सुसाइट केस में शिजान कान को 14 दिन की जुडिशिल का स्टेडी मिलने के बाद आक्टर के वकील शैलेंदर मिश्रा ने मीडिया से बाचीत की है मेरी जानकारी के मुताबिक शिजान के वकील ने कहा है कि तुनिशा शर्मा की मा वनीदा शर्मा की तरफ से शिजान और उनकी फैमिली पर धर्म बदलवाने और दरगाह ले जाने वाले आरोप बे बुनियाद हैं। सोंबार को प्रेस कॉंफरेंस करेगी शिजान की फैमिली इतना ही नहीं तुनिशा शर्मा ससाइट केस को लेकर शिजान खान के वकील ने बताया है कि 2 जनवरी 2023 यानि सोंबार को शिजान की फैमिली हमारे साथ मिलकर एक प्रेस कॉंफरेंस करेगी जिसमें हम बताएंगी कि इ केस को डूसरे ट्रैक पर ले जा रही है मंडे सुबह 11 बजे इस मामले से जुड़े कई राज से हम परदा उठाएंगे और तुनिशा की मां के आरोपों का जवाब देंगे तो इस बारे में आप अपनी राय हमारे साल जरूर शेयर करें इस वीडियो को लाइक करें और हमारे इचान को सब्सक्राइब करें धन्यवाद